एन्टी ए यूजिस नेक्ट यानि निमिज नेक्ट डाउंलोड इट उन गूगल प्ले स्टार सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटूब चैनल को और दबाईए बैल आइकन ताकि आप आसके हमारी आने वाली वीडियो बढ़े ही असानी से नमस्कार दोस्तो, Teaching Attitude Class 1 आज कीस क्लास में हम जानने वाले हैं सिक्षण क्या है? सिक्षण का अर्थ क्या है? सिक्षण की सिध्धान च्या है? और सिक्षण की विसेश्ताइग क्या है? यह सभी चीजे आज हम जानने वाले हैं दोस्तो यह हमारी एक basic minist है और इसमें से दोस्तो पहले भी काफिक कोश्चन आ चुके हैं और आगे भी समें से कोश्चन आने की संभावना है लेकिन दोस्तो टीचिंग एप्टिट्यूड को समझने के लिए हमें सिक्षन की बेसिक समझ होना बहुत ज्यादा जरूरी है तो इस वीडियो का पूरा देख देखने को मिलेंगे नंबर चार पे दोस्तों आपको यूनिट वाइस के अलावा आपको सब टॉपिक वाइस कोशन भी देंगे आज तक जैसे जो भी टाइप ओफ रिशर्ट से कोशन आचके वो अलग है यानि कि सब टॉपिक वाइस कोशन भी आपको मिलने वाले हैं दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं शिक्षन क्या है और शिक्षन का अर्थ क्या है देखिए जैसे कि हम अलग अलग देश में जाएंगे तो वहां प Superman करने का तरीका अलग होगा तो ये समाज के अनुशार और टाइम के अनुशार चेंज होती रहती है सिक्षन को मुखे रूप से दोस्तो त्री धुर्विय सरंचना माना गया है वैसे तो अलग-अलग विद्वानों ने अलग-अलग सरंचना मानी है सिक्षन की लेकिन मुखे रूप से इसके अंदर तीन चीज़े होते हैं दोस्तों एक होता है सिक्षक जो हमें सिखाता है नमबर दो पे होते हैं दोस्तों सिक्षार्थी जो सीखता है नमबर तीन पे दोस्तों पाठ्थे करम जिससे हम सीखने की कोशिश करते हैं जिसकी साहता हम लेखते हैं जी कि सिख्षक जिस तरह से सिखाएगा वैसा ही बच्चा सीख पाएगा आगे हम बात करते हैं दोस्तों इसके इंदर सिख्षा के छेतर में सिख्षन सबसे परमुख है सिख्षन एक समाजी की प्रिकिरिया है सिख्षन सब्द सिख्षा से बना है जिसका अर्थ शिक्षा परदा बनेंगे यानि कि हमारे वैवार में चेंज जरूर आएगा चाहिए वो कैसा भी आई सिक्षन का तात्परे बालक को कक्षा में निश्चित समय निश्चित विधियो निश्चित स्थान पर पूरू नियोजित धंग से सिक्षन दिया जाता है यह चीज हमें ध्यान रखना बह एक निश्चित स्थान पर पूरु नियोजित धंग से किया गया कोई कारिये क्या कहलाता है सिक्षन कहलाता है दोस्तों अगर कोई बालक जा रहा है मान के चलिए ठीक है उसने गाड़ी पे कुछ लिखा वो उसको दिखाई दे गया उसने वहां से सीखा तो वो शिक्षन नहीं है दोस्तों अगर मान के चलिए दो सांड की लड़ाई हो रही है या फिर कुछ दो कुटे लड़ रहे है या कुछ भी हो रहा उससे अगर बच्चा सीख रहा है अगर बच्चा चल रहा है बच्चे को ठोकर लग गी और वो गिर गया उसे पता चल गया भी ठोकर लगने से चोट लग जाते हैं खोन निकलता है तो वो सिक्षन नहीं है दोस्तों वो सिक्षन नहीं है क्योंकि सिक्षन क्या होता है सिक्षन एक निश्चित समय में निश्चि से दो Jew तक कलास होगी और नो वजए ये टीचर पढ़ाएंगे 10 बज़े एग्यारवंजे यह याया लिए पूरा यशी विश्टेती तरीके से होता है तो वह क्या होता है हमारा सिक्षन होता और हम आगे बात करेंगे जैसे शिक्षन और अधिगम में अंतर की बात करेंगे तो उसमें आपको और भी अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा अधिगम क्या होता है दोस्तों अधिगम में क्या है कि हम कहीं भी कैसे भी सीख सकते उसके इंदर सिस्टमेटिक ढंग से सीखने की जरूरत नहीं होती आगे हम बात करते हैं दोस्तों डेफिनेशन आफ टीचिंग देखें अलग-अलग विद्वानों ने और क्या-क्या डेफिनेशन दे उसके बारे में हम बात करते हैं वर्ल्ड फुक इनसाइकलोपेडिया के निसाल सिक्षन एक प्रिक्रिया है जिसमें एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को ज्यान पोषत तरह अभी रूचियों को सीखने या प्राप्त करने में साहेता करता ऑढ़ इसके निसाल कहें है दोस्तों इसके में सार केंगी एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को या तो कुछ सिखाता है या फिर उससे कुछ सीखने की कोशिश करता है Edmond ने क्या कहा है दोस्तों शिक्षन के बारे में और आगे हम बात करते हैं गेज, गेज ने क्या कहा है, सिक्षन एक परकार का पारसपरिक प्रभाव है, जिसका उदेश से दूसरे वेक्ति के वैभार में अपिक्षित परिवर्तन लेके आना, अब इनका सोचना अलग है ना, यहाँ पे इन्होंने टीचर और स्टुडेंट क की बात नहीं की, इसने का है की सिक्षन क्या है की कोई भी दो वेक्तियों के वीच में हो सकती है, और जहां पर उदेश से होता है, किसी दूसरे वेक्ति के वैभार में वांचित परिवर्तन लेके आना, ठीक है, तो यही बात है दोस्तों, हर जो विद्वान है, उसकी अलग परिवर्तन करने की एक परिकिरिया है, यह इंपोर्टेंट है दोस्तों, क्योंकि इसमें से पहले कोशिन आ चुका है, सिक्सन का मुख्य उदेश से यह होता है, कि हम किसी वेक्ति के अंदर वांचित परिवर्तन लेके आए, उसके वैभार में मोडिफिकेशन करें, तो यह चीज़ आप ध्यान में रखना, इसमें से पहले कोशिन आचुका है, अगर आपने ओल्डील कोश्में पेपर किये तो आपको बहुत अच्छे से पता होगा, सिक्सन एक उदेश से पूर्ण परकिरिया है, सिक्सन समाजिक ए towय वैवासाइक परकिरिया है, समाजिक परकिरिया तो हमने देख ली वैवासाइक कैसे है, जैसे कि हम college में पढ़ते हैं और university में पढ़ते हैं कहीं भी पढ़ते हैं तो वहाँ पे हमसे कुछ ना कुछ फीस ली जाते हैं तो इसको हम वैवासा एक परकिरिया भी कहे सकते हैं आगे हम बात करते हैं सिक्षन एक विकास आत्मक परकिरिया है ये continuously चलती रहती है सिक्षन एक तार्थिक परकिरिया है इसके अंदर क्या होता है दोस्तों हम तरक वितर करते हैं हमारे जैसे school के अंदर होता है बच्चे होते हैं वो हमसे साल जवाब करते हैं अगे मात करते हैं, सिक्सन एक आमने सामने की प्रिक्रिय है, देखे ये बात करें, ये तो पहले की बात होगी, जब हम गुरू कूल वगयरा में होते थे, तब क्या होता था कि आमने सामने अगर टीचर है, स्टूडेंट है तो बहुत अच्छे से हो सकता था, लेकिन आज समय के इन सारी चीज़ है हो गई है आज हम ओं-लाइन टीचिंग से बहुत अच्छे टीचिंग कर सकते हैं आमने सामने होना ज्रूरी नहीं नहीं है शिक्षन प्रेर्णा अत्मक्रीया है देखे अच्छा सिक्षन उब होगा जो हमें परएहना देवें अगे बढ़ने के लिए कुछ बात्प बते करें वह होगा हमारा अच्छा सीक्षन देखे सीखने का मतलब तो अगर कोई टीचर गंदी बाते शिंखा तो वह अच्छा section नहीं माना जाएगा तो उसको हम section नहीं कहेंगे आपे हम बात करते हैं, section एक कुशल निर्देशन है, निर्देशन में हमने उपर बात की थी न, इन्होंने कहा था, ये कौन था, इनोंने कहा था, almost रियांस ने कहा था, कि सिक्षन के अंदर हम एक दूसरे को निर्देश देते हैं तो यही इसके अंदर है सिक्षन एक त्री मुखी प्रकिरिया है यह चीज हम उपर पढ़ के आये थे त्री मुखी प्रकिरिया है और तीनों चीजों के हमने बात की थी सिक्षन उपचारिक अनपचारिक प्रिकिरिया है सिक्षन क्या है दोनों तरह की हो सकते दोस्तों फॉर्मल और इन्फॉर्मल दोनों तरह की हमारी सिक्षन हो सकती है आगे हम बात करते दोस्तों सिक्षन दवी मुखी प्रिकिरिया अब देखी हमने उपर बात की थी त्री मुखी परकिरिया अब बात आ रहे है दवी मुखी परकिरिया की तो ये दोस्तों ये किसने माना है एडमस महद्बे ने माना है कि सिक्षन जो है दवी मुखी परकिरिया होती है इनके इनुसार क्या है सिक्षन को दवी मुखी परकिरि व्यक्तिगत भिंताएं ये देखी ये व्यक्तिगत भिंताएं सिक्षन को परभावित कर सकती है क्योंकि कलास में हमने देखा होगा कि कई बच्चे होते हैं कि वो कुछ भी बताने बहुत जल्दी समझ जाते हैं और कई बच्चे ऐसे होते कि वो बहुत ज्यादा बताने के ब बाता है तो तो वहां पर सुक्षल दैबर्ट होग सक्षक की कुसलता ओस के इतर देखा जाता है की टीचर कितना अच्छे तरीके से पणा अगर एजिटेट होगा तो श्टूडेंटms नहीं पढ़ पाएंगे उनको विश्वास नहीं होगा कि टीचर जो पढ़ा रहा है वो सही पढ़ा रहा है, गल्त पढ़ा रहा है. आगे हम बात करते हैं कि सिक्षन के सिधान्त क्या होते हैं देखें जीवन से संबंदित होने का सिधान्त ये बात हमने पहले भी की थी कि सिक्षन कैसा होना चाहिए सिक्षन ऐसा होना चाहिए जो हमारे जीवने पोजिटिव तरीके से हमारे चेंज लेके हैं हमारे अंदर ऐसा ना हो कि जो हमें गंदी चीजे शिखाएं हमारे जीवन से संबंदित होना चाहिए और ये दोस्तों ये पहले एक्जाम के अंदर आ चुका है उदिश्य निर्धारन का सिध्धांत हम जो सिक्षन करें उसका एक स्पेसिफिक उदिश्य होन चाहिए ऐसे निये कि आज पढ़ा दिया फिर दस दिन वाद पढ़ा दिया फिर पंदरा दिन वाद पढ़ा दिया ऐसे नहीं होना चाहिए किरिया सिलता उसके अंदर होनी चाहिए व्यक्तिगत भिंता का सिध्धांत अब देखिए इसका मतलब क्या है दोस्तों ज्यादा समझदार है उनको अलग से बताना चाहिए अगर होसके तो तो काफी तरह के सिधान्त है दोस्तों आप इसमें से देख लेना कोई ज्यादा मुश्किल वाली बात नहीं है और इसमें देखे अभी प्रेणा का सिधान्त जैसे मोटिवेशन का सिधान्त हमने बताया था अभियास का सिधान्त ज्यादा अच्छा सिक्षन कब होसकेगा तभी होसकेगा जब हम उसका अभियास करेंगे अब हमने बहुत बार देखा है कि स्टूडेंट के पास जैसे कंप्यूटर का डिपलोमा होता है लेकिन वो जब छे महीने बाद या एक साल बाद जब कंप्यूटर चलाता तो उसे माउस भी पकड़ना नहीं आता माउस भी नहीं चला पाता वो तो जब तक अभियास नहीं करेंगे तब तक हमारा सिक्षन सक्षफुल नहीं होगा तो यह देख लेना दोस्तों और जैसे एक हां यह भी दोस्तों यह हमारे एक्जाम में आ चुका है मनोरंजन का सिध्धान्त हमारा जो सिक्षन होता है वह एडूटेन्मेंट होना चाहिए दोस्तों उसके इंदर सिक चीजें बतानी चाहिए जो उनको कुछ समझ में आ रहे हूं कुछ उनको पता हो और उसके बाद में अज्यात की और लेके जाना चाहिए सरल से कठ haird T की और सबसे पहले हमें उनको सरल चीजे बतानी चाहिए और फिर उसे कठीन की और लेके जाना चाहिए पर्तेक्स से प्रॉक्ष की और पर्तेक्स हमें बच्चों को ऐसी चीजे बतानी चाहिए जो वो डायरेक्टली देख सके डायरेक्टली समझ सके अगर हम चोटे से की और अनुभाव से तरक की और यह दोस्तों और इन में से पहले question आज के आप old year question paper जरूर करना दोस्तों और इन से related इस theory से related हम कोशिश करेंगे आपका live mock test लेंगे इस से related जितने विया आज तक question आए वो हम live class में जरूर करेंगे आपको इसके के उद्श से की बात करें तो दोस्तो रोबर्ट मेगर के अनुजार एक शिक्सन उद्श से एसी इच्छा है जो कथनद वरा व्यक्त की जाते हैं एंवम सिक्से और जिसमें शिक्सारति में प्रोत्साहित अधीगम का होते हैं सिक्सन होता है जो हम से सीख रहा है उसके वैभार में वांचित परिवर्तन लेके आना पोजिटिव परिवर्तन लेके आना वो होता है हमारा सही माइने में सिक्षन का उदेश से और यह देखना दोस्तों अगर आप ओल्डियर कोशन पेपर करेंगे तो आपको अच्छे से पता चल जाएगा इसमें से पहले कोशन आया हुआ है और अगर इसमें पढ़ना चाहे तो दोस्तों यहाँ पर इंगलिस में भी पढ़ सकते दा एम आफ टीचिंग यहाँ पर काफी सारी चीज़े दी गई है आप असानी से पढ़ना दोस्तों अगर फिर भी आपको कोई प्रोलम आई तो आप हमीं वर्टसप पे कोंटेक्ट कर सकते हैं और अगर आपको हमारी वीडियों अच्छे लग सेर कीजिए अगर आपका कोई सवाल जवाब है तो आप हमें किरें बता सकते हैं थैंकि दोस्तों दोस्तों अगर आपको नेट और जयार चाहिए तो हमारा पेड़ कोर से ज़रूर जोइन किजी इसमें हम आपको क्या देने वाले हैं नमबर एक 2022 के न्यू अपडेटेटी नोर्स देंगे नमबर दो 2012 से लेके 2020 तक सभी सिट के कोशन पेकर हिंदी इंग्लिस में देंगे टाइप ओफ कमनी किसन से जो भी कोशन आचके वो अलग है यानि कि सब टोपिक वाइस कोशन भी आपको मिलने वाले हैं नमबर पांच के दोस्तों हम आपको ओल्ड टैन यूनिटी एड़ फ्री वीडियोस देने वाले हैं इसके अलावा भी आपको पेड़ कोशन में बहुत कुछ मिलने वाला है हम आपको मैथ और टी आई के सभी कोशन का सोलीशन प्रोवाइड करवाएंगे और इसके साथ दोस्तों हम आपको ये विताएंगे कि ऐसे कोशन है जो बारवान एक्जाम के अंदर रिपीट होते हैं तो दोस्तों देव किस बात की अभी जोइन किजी हमारा पेड़ कोश क्योंकि निमीजीनेट है तो जयारप है